आप सभी को एक्जाम नेनों यूटूब चैनल में हार्दिक स्वागत है आज के क्लास में हम लोग एक मोस्ट इंपोर्टेंट टोपिक को कोभर कराएंगे वो है आपका पंचायती राज प्रनाली आप लोग पंचायत वला विप स्रीज देख लिए होंगे और अब आज पढ चुकिए अब आपके मन में यह आ रहा होगा कि आखिर पंचायती राज प्रनाली यानि कि पंचायती राज सिस्टेम को आप क्यू पढ़े आपके पास टाइम बहुत ही कम है आपको सलवस कोभर करना है तो आखिर आप पंचायती राज सिस्टेम के कॉंसेप्ट और MCQ को क् कारण है कि इससे पहले जो एकजाम जेससी दर कंड़क्ट कराए गई उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था कि इस्थानिय सरकारी निकायों पंचायतों और नगरपलिकाओं में डैस सिटे महिलाओ के लिए आरक्षित रहती है चार ओप्सेन था कि आठवा हिस्सा 1-8 सि सिस्टेम को भली भाती पड़े होते कि पंचायती राज सिस्टेम कब लागो हुआ था कौन-कौन सा समीति इस पर बने पंचायती राज सिस्टेम पर तिन सारे चीजों का निचोड आज की क्लास में आपको मिलने वाली है तो सेसन की शुरूवात करते हैं सेसन को लाइक वीडियोज देख रहे होंगे सभी ग्रामिन छेत्रों से बिलोंग करते होंगे यानि की विलेज एरिया से बिलोंग करते होंगे वो सभी को पता है कि कुछ नों कुछ काम पड़ता है तो हम लोग पंचायत ओफिस जाते है और वहां अपना कामों को निप्टाते है तो पर आपका लोकतांत्रिक शासन को क्या मिले? बड़ावा मिले, इस्थानियों जो सम ontoाइ होती है, उसको सक्षम बनाए जा सके और आपका जो सक्ती का विक्ट्रेंद्री करण है भारतिय संग्भिधान में कि केंद्र इस्तर पर होगा, राज राज इस्तर पर राज सरकर होगा, उसी तरह से ग्रामिन इस्तर पर क्या होगा आपका पंचायत होगा, नगर पालिका, नगर निगमबला क्लास हम लोग कल कराएंगे, आज हम लोग पंचायती राज सिस्टेम पर फोकस करेंगे, तो पंचायती राज प्रनाली को लागू करन नहीं है आपसे पूछा जाएगा तो आप याद रखिएगा कि इसमें सक्ति का विकंद्री करन होता है और इस प्रनाली के माजदम से गाउं में क्या होगा डेवलोप्मेंट जो इसकीम होती है उसको लागू किया जाता है और भारत के संग्विधान में किस संग्सोधन अधि हुआ और एक पारित हुआ उसी एक्ट में आपका पंचायती राज प्रनाली के बारे में बात क्या गया है तो यह जो आपका संग्सोधन अधिनियम है यह आपका 1992 में पारित हुआ था और लागू कब हुआ था यह भी आपका एक्जाम में पूछा जाता है 24 अप्रेल 1993 को यह लागू हुआ था तो आप यह दोनों डेट याद रखेएगा कि 73 संग्सोधन अधिनियम पारित हुआ था 1992 बट आपका लागू का हुआ था 24 अप्रेल 1993 को यह लागू हुआ था दोनों डेट इंपोर्टेंट है तो अभी तक आपको समझ में आ गया कि पंचायती राज सिस्टेम होता क्या है और इससे जूड़े हुई कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट बात है अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और उस आगे बढ़ने से पहले अगर आप जारकन सिक्चकवर्थी परिक्षा के त्यारी कर रहे है तो आप इतिहास का नोट्स NCRT वेस्टे नोट्स स संग्विधान में एक भाग जोड़ा गया पंचायती राइट सिस्टेम के लिए वो कौन सा भाग है भाग नोट्स इंपोर्टेंट इसको आप एकदम याद रख लीजेगा किसी भी तरीके सा आप याद रखेएगा आपका जिम्मा की आपको याद कैसे करना है कि भाग नो में भाग नो में पंचायत को जोड़ा गया पंचायती सिस्टेम को भारतिय संग्विधान के भाग नो में इस एक्ट को आपको जोड़ा गया अनुच्छत कहा से कहा तक आपका भारतिय राइट सिस्टेम से परवदान है तो 243 से 243 वो तक आपका आर्टिकल में में इसके बारे में पंचायती सिस्टेम के बारे में, साती साथ एक उनुसूची जोड़ा गया, जो आपका उनुस्चे 243G के साथ सम्मंदीत है, और इसमें आपका किसके बारे में बात क्या गया है, पंचायत के 29 कार्यात्मक बिशाई, यह आपका एक बार BPSC में पूछा जा चुका ह कि आपका पंचायत का कितना बिशाई है, BPSC या कोई दूसरा एकजाम होगा, उसमें 29 कार्यात्मक बिशाई है, कितना 29, तो number of subjects आप याद रखेएगा, इसमें 29 बिशाई है, और कौन सा आर्टिकल में यह है, 243G में है, और कौन सा उनुसूची में है, 11th सिडल में इसके बारे में चर्चा किया गया है, तो तीन बातें आपको याद रखना है, भाग 9, उनुच्छेद, यानि कि आर्टिकल 243 से 243 ओ तक आपका पंचायत से समंदित परवधान है, और पंचायत में कितने बिशाई है, टोटेल 29 बिशाई है, कौन सा उनुच्छेद में बिशाई बार राजस्थान के नागोर जिले में ये अपलाई हुआ, यानि जब पंचायती राज सिस्टेम इंडिया में लागू हुआ, कब लागू हुआ, 1959, जब लागू हुआ, तो सबसे पहली बार राजस्थान में इसको लागू किया गया, नागोर जिले में, राजस्थान में लागू होने के बाद यह कहाँ पर लागू हो आपका आंधर प्रदिर्श में इसके इस्थापना क्या गया और उसके बाद धीरे धीरे बाकी श्टेट्स भी क्या-क्या इसको लागू किया अब पंचायती राज व्यवस्था को और बहतर बनाने के लिए सिस्टेम में सुधार लाने के लिए जो भी कमी दिख रहा था उसमें सुधार लाने के लिए कुछ समितिया बने, कुछ कमिटीज गठी थुई तो कौन-कौन सा कमिटीज है और ये कमिटी से कुष्चेन आपका बहुत सरे एकजाम में पूछा जा चुका है कि ओसक महता समिति जो कमिटी बनाए गए, किस चीज के लिए बनाए गए थी तो ओसक महता समिति आपका पंचायती राज पंचायती राज प्रनाले से समंदित कमिटी है LM सिंग्वी समिति किस बिशाई से समंदित है तो पंचायती राज से समंदित है तो टोटल कितना है, सबसे पहला आप याद रखेगा सबसे पहला समिति के नाम है पलबंत राई महता समिति 1957 उसके बाद आया आपका ओसक महता समिति 1977 उसके बाद आया आपका जिविक जी वी के राव समिती 1985 उसके बाद आपका आया LM सिंगवी समिती 1986 आप्टर देट थुंगन समिती, आप्टर देट कार्डिकल समिती और इन सारे समिती को आपको याद रखना है एक बार आप अभी देख लिए इसका screenshot रख लिजिए या ये PDF आपको application पर डलवा दिया जाएगा note section में आप जाएगा PDF section में तो वहाँ पर आपको ये PDF आपको मिल जाएगा अब आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग बात करेंगे लिए नेकि पंचायती राज प्रनाली की कुछ विशेस्था ये तो कोन-कोन सी विशेस्था ये है यहां सब्याब को Economics वाला Question आपका exam में पूछा जा सकता है आपको यार रखना है कि पंचायती राज प्रनाली क्या है तो ये कितना इस्तर है, तीन इस्तर है इसमें, तो ग्रामिन इस्तर पर आपका क्या होता है, ग्राम पंचायत होता है, ब्लॉक इस्तर पर क्या होता है, आपका पंचायत समिती होता है, और जिले इस्तर पर क्या होता है, आपका जिला परिस्द होता है, तो ये तीनों आप या इस्तर पर आपका जिला परिश्यद है अब ग्राम पंचायत हो गया पंचायत समिती हो गया जिला परिश्यद हो गया यहां पर जो भी विक्ति फंसन में है तो उसका चैन के सो होता तो इलेक्षन के माध्यम से चैन होता है चुनाब दरा चैन होता है अगर आप पंचायत दराई चैन होता. आप याद रखिया एगा चुनाब किस के दरा होता है है यार्नि कि चुनाब कैसे होता, ग्राम-सभा के दरा गुप्त-मद्दान के माजम से होता है. साथ आप को बतायाते कि पंचायती राज प्रणालेम क्या है स्वायत्तता है और स्वातंत्रता है समुदा एक सहवागिता हम लोगों को देखने को मिलता है कि इसमें पंचायती राज सिस्टेम में क्योंकि ये ग्राम मिनिस्तर पर काम करता है तो ग्राम के सभी लोग इसमें सामिल होते है जो भी चीजे जो भी केंदर सरकार का जो भी scheme है राज सरकार का जो भी scheme है जब उसको लागू करने की बारी आता है तो पंचायत का एक important role होता है उसमें और उस role को निवाने में ग्रामीनिस्तर पर जो है आपका ग्राम के सभी लोग जो है सहवागीता के साथ क्या करकेते हैं help करते हैं और scheme को successful बनाते हैं तो समुदाइक सहवागीता एक important feature से किसका पंचायती राज प्रनाली का तो यह important part है उसके बाद हम लोग देखेंगे जहां से question आपका पूछा गया था reservation of seats तो आप याद रखेगा कि आरक्षित seatों की cool संखा में से जितना भी seat मानले ते total seat कुछ भी हो और उसमें से कुछ seat आपका आरक्षित होगा तो आरक्षित seatों की cool संखा में से कम से कम एक तिहाई seat कितना एक तिहाई यानि one but a third seat जो है आपका किसके लिए आरक्षित होगा अनुसचित जाती या अनुसिचित जन जाती के महिलाव के लारक्षित होगा और हर एक पंचायत में चाहिए हुआ सेस्टी हो या ना हो परित्यक पंचायत में परतक्ष चुनापदारा भरी जाने वाले सीटों की कूल संख्या में से एक दिहाई सीट जो है आपका महिलावक psychologically होगा तो आपके याद रहतना है महिलाव के लिए कितना सीट औरक्षित है इक दिहाई सीटर होगा आपका है तो यहाँ पर आपको पंचायत राय सिस्टेम से concept आपको समझ मा गया अब साते साथ concept के साती साथ आपको क्या करना है आपको MCQ भी करना है so that आपको exam का एक बहतर त्यारी हो पाई session अच्छा लग रहा है तो session को like किजेगा बाकी advanced level पर आप जाना चाहते है तो application को download किजेगा वहाँ से आप courses को access कर सकते है आपकी screen में दिख रहा होगा ये किसी ने किसी exam में जरूर पूछा गया है तो एक प्रकार से आपका previous year question का जो है आपका concept समझ मा आएगा कि किस प्रकार से इस topic से question पूछा जाता है साती सात उन सारे questions को भी डाला गया है जो आपको basic को आपको clear करेगा पंचायती राज सिस्टेम से समंदित तो सबसे पहला question आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना किस बर्स हुई थी अभी-अभी हम लोग बात किये थे कि 1959 में इसके स्थापना हुई थी कहां से रायस्थान के नागोर जिला में सबसे पहली बार इसको लागू किया गया था तो पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना किस बर्स हुई आपका 1959 में इसके स्थापना हुई second question आपसे पूछा जा रहा है कि पंचायती राज का मुख्य उद्देश से क्या है तो अभी अभी हम लोग बात कि कि पंचायती राज का जो मुख्य उद्देश से है वो है कि ग्रामेन विकास ग्रामेन इस्तर पर क्या करना है डेवलोपमेट करना है जो भी स्कीम से उसको सफलता पुरवग लागू करना है। चाहे हो सेंटर का स्कीम हो यानि कि संटरल गवर्मेंट का स्कीम हो या इस्टेट गवर्मेंट का स्कीम हो। थर्ड कोश्चन आपसे यहां पुछा जा रहा है कि पंचायती राज व्यवस्था के अंतरगत कितने इस्तर होता है तो हम लोग अभी अभी देखे ग्राम इस्तर पर ग्राम पंचायत इन सारे चीज़ों को तो टोटल कितना इस्तर होता है तीन इस्तर होता है तो हम लोग अभी अभी देखिया, त्री इस्तरिय संगरचना, कौनसा आपका इस्तर देखने को मिलता है, त्री इस्तरिय संगरचना आपका पंचायती राज व्यवस्ता में देखने को मिलती है, Q4 आपसे पुछा जा रहा है, यहाँ पर कि पंचायती राज के अंतरगत निम्नलकित में से कौनसा इस्तर सहरी छेत्र के लिए होता, तब यह हम लोग देखे, ग्राम पंचायत, ग्राम इस्तर पर होता है, ग्राम सभा हो गया, जिला परिश्यद हो गया, यह सारे आपका जो ह होता है, यह क्या पुछा, सहरी छेत्र के लिए, यह सारा आपका ग्रामिन इस्तर पर होता, बट सहरी छेत्र के लिए क्या होता, नगर पंचायत, नगर निगम, इसके बारे में हम लोग कल के कलास पर डिसकस करेंगे, नेक्स्ट क्योश्चन आपसे पुछा जा रहा है, बहुत बार एक्जाम में पुछा गया है यह क्योश्चन, कि भारतिय संग विधान में पंचायती राज दवस्था के लिए किस उनुच्छत में परवधान है, तो आर्टिकल 243 में आपका किसके बारे में परवधान है, पंचायती राज दवस्था से समन्धित, नेक्स्ट क्योश्चन आपसे पुछा जा रहा है कि पंचायती राज दवस्था का प्रारंभिक विचारधारा किस नेता के दोरा दी गय थी, तो महत्मा गांधी के दोरा सबसे पहली बार विचारधारा दिया गया था, किस सिस्ट Article 243 में आपका प्रवधन किया गया Next question आपका पंचायती राज जवस्ता के लिए प्रमुख निर्नई लेने का अधिकार किसे होता ग्राम सभा निर्नई लेता है या प्रमुख निर्नई या आप ध्यान देंगे Important जो decision होता है उसका निर्नई लेने का अधिकार किसके पास होता ग्राम सभा के पास, ग्राम पंचायत के पास या जिला पंचायत के पास या पंचायती राज मंत्री के पास तो जिला पंचायत के पास जो होता है आपका important decision लेने का अधिकार होता option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा question number 9 आपका बार बार होई question repeat हो जा रहा है question number 10 आप देखेंगे पंचायती राज व्यवस्था के अंतरगत किस राज में ग्रामीन एभंग सहरी छेतर के लिए विशेस इस्थान है तो कौन सा राज में आपका उत्तर प्रदेश option number 10 इसका सही उत्तर हो जाएगा question number 11 आपका पंचायती राज व्यवस्था के अंतरगत किस इस्तर पर काम किया जाता है तो पंचायती राज व्यवस्था के अंतरगत आपका ग्राम इस्तर पर नगर इस्तर पर और तहसिल इस्तर पर काम किया जाता option number D इसका सई उत्तर हो जाएगा पंचायती राज वबस्ता के अंतरगत किस नेता का अधिकार सरवच्य होता है तो आपका ग्राम प्रधान आप अभी पंचायत का अधिकार सरवच्य होता है आपका ग्राम प्रधान का अधिकार जो है सबसे सुप्रिम होता है हाइस्ट होता है question number 13 की और आगे बढ़ेंगे हम लोग session को like करते रहेगा share कीजेगा जो भी doubt account box में comment कीजेगा पंचायती राज वबस्ता के अंतरगत किसका नामो नाम आयोग नहीं होता यानि किसके नाम पर कोई भी आयोग नहीं होता जैसे कि हम लोग जानते है कि जिला समिती के नाम से एक आयोग होता है ग्राम सभा के नाम से भी एक आयोग होता है पंचायत समिती के नाम से भी एक आयोग होता है बट ग्राम सेक्रेटरी के नाम से कोई भी आयोग नहीं होता है। इसमें आर्टिकल नमर 243B में ग्राम सभा की सेंखा के बारे में बात क्या गया है। पंचायती राज व्यवस्था के अंतरगत किसका कार्य चेत्र केंद्रिय और राज सरकार के निर्देश पर होता है। पंचायती राज व्यवस्था के लिए किस अंतरगत में परवधन है कि ग्रामीन अमंग सहरी चेत्र के लिए अलग-अलग उद्देश से समाप्त किया जाई। ग्रामीन इस्तर पर और सहरी लेवल पर जो हम लोग अलग-अलग एम सेट की है वो समाप्त हो जाना चाहिए। यह है आपका आर्टिकल 243-Z में किस में बरणन क्या गया इसके बारे में आर्टिकल 243-Z में इसके बारे में चर्चा क्या गया है। गया है क्योंकि बारे में आर्टिकल अलाइलाग चीजों से समान दी थे। तो इस प्रकार से टोटल 20 कुश्चन हम लोग कंप्लिट किये आज का सेसन कैसा लगा। कमेंट बक्स में कमेंट करके आप लोग बताएगा। और जिसको भी नोट्स बगर एक्सेस करना है अपलिक्शन को आप लोग डाउनलोड कर लिजेगा। आप लोग वहाँ पर paid courses में जाएगे तो आपको नोट्स जो है बहुत ही minimal price में आपको मिल रहा है। बाले इसको हम लोग 25 में launch किये थे बट इसको उसी टाइम बताए थे कि इसका price जो है धिरे-दरे बढ़ता जाएगा। क्योंकि इसका जो price है वो 75 है बट अब इसका price आपको कितना में मिला 30 रुपीज में आप इसको एक्सेस कर सकते हैं इस नोट्स को। जामल क्लास 9, 10 और 12 का सारे N30 chapters को डाल दिये हैं और 11 का भी एक-दो दिन में आपका complete हो जाएगा। आप 1-5 PRT का test 3 एकसेस कर सकते हैं टेस्ट 3 सेक्षन में जा करके टोटल 7 टेस्ट आपका live हो गया है और 2-3 टेस्ट बचा हुआ जो कि आपका बहुती जल्द आपको live कर दिया जाएगा। पेपर 3 का भी आपका 6 टेस्ट आपका live हो गया है उन सारे टेस्ट को आप access कीजिए सारे टेस्ट को देने के बाद अपना performance को अफजज कीजिए उसके बाद आपका जो भी वी केरिया है उन वी केरिया पर आप काम कीजिए तो आपको बहतर रिजल्ट आपको examen आपको पांच टेस्ट आपका update हो जाएगा सारे question आपका बन रहा है question high level का हम लोग रख रहे है so that exam में आने के chances जादा हो आपका concept clear हो और साथी साथ आपको test देने में मज़ा आए तीन सारे चीजों को धियान में रखने के कारण ही थोड़ा बहुत आपको late देखने को मिलता होगा चीजों को बट आपको quality के साथ कोई compromise आपको देखने को नहीं मिलेगा आपको जो quality आपको बताया जा रहा same quality आपको test reads और notes में आपको देखने को मिलेगा आप application download कीजे notes का sample वहां दिया हुआ उनसारे sample को आप देखिए उसके बाद आप decide कीजे कि आपको course को access करना है या न नमर दिखेगा उस mobile नमर में आप phone कर लिजेगा वहां से भी आपको doubt क्लियर कर दिया जाएगा चले हम लोग मिलते हैं कल session में कल आपका class नमर 102 होगा और session को like कीजेगा share कीजेगा इस motivation मिलते रहा था डैल विसस पर वीडियो वीडियो बनाने का और हम लोग बहुती जल्द करेंगे यूटूब में भी और application में भी cdp का भी और बाकी ssd का भी चले मिलते हैं कल के session में thank you